हेलो गाइस, नमस्कार, welcome to online Gyan by ANAND. तो मेरे उत्तराखंड के प्यारे साथियों, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के जेईई पेपर लीक मामले में बीते दिन आपको पता है एसआईटी टीम ने हमारे नौ नामजद लोगों पर मुकदमा दर्ज किया हुआ था। ब्रेकिंग अपडेट अभी अभी निकल के आ रही कि इन नौ नामजद लोगों में से तीन लोगों को अभी अभी एसआईटी टीम ने कड़ी पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर दिया है। साथियों, इसमें अनुभाग अधिकारी उत्तराखंड लोक सेवा आयोग का संजीव कुमार भी गिरफ्तार हो चुका है, दूसरा नितिन चौहान, तीसरा सुनील सैनी। साथियों, आपको पता है उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने इन अनुभाग अधिकारियों, गोपनीय अधिकारियों के कार्यकाल के दौरान हमारे काफ़ी भर्तियों का आयोजन किया हुआ था। तो इन अनुभाग अधिकारी, गोपनीय अधिकारियों ने यदि हमारे जेईई पेपर को बेचा था तो क्या हमारे पुराने जो हाल ही में संपन्न हुए उन परीक्षाओं में इनने अपना हथकंडा नहीं आजमाया होगा? ये सबसे बड़ा सवाल है हमारी परीक्षाओं में और संदेह हमारा बढ़ता जा रहा है। चलिए पूरी खबर पर आपको इसकी जानकारी देते हैं। तो जेईई पेपर लीक मामले में तीन लोगों को अभी अभी गिरफ्तार किया है। तीनों अभियुक्तों के कब्जे से सात लाख की अवैध अर्जित नकदी और विभिन्न बैंकों के ब्लैक ब्लैंक चेक बरामद किए हुए हैं। तो जेईई प्रश्न पत्र प्रकरण में एसआईटी टीम ने पर्याप्त साक्ष्यों के आधार पर उक्त परीक्षा लीक मामले में तीन अभियुक्त, एक तो संजीव कुमार है उत्तराखंड लोक सेवा का अनुभाग अधिकारी, दूसरा नितिन चौहान, तीसरा सुनील सैनी। इनसे कड़ी पूछताछ के बाद यहाँ पर संजीव कुमार जो अनुभाग अधिकारी है साथियों, उसके द्वारा बताया गया कि संजीव चतुर्वेदी जिसने पटवारी का पेपर लीक किया हुआ था, उससे जेई और पे जेई और ए का पेपर लेकर 28 लाख रुपए उसको दिए थे संजीव चतुर्वेदी को इस, इसने, किसने, इस अनुभाग अधिकारी ने। फिर अभियुक्त नितिन और सुनील को इसने बेचा था और कई अभ्यर्थियों को एकत्रित कर इस नितिन और सुनील ने इसमें से भी मुनाफा कमाया। तो आप लोग देख सकते हैं साथियों कैसे इन्होंने हमारे युवाओं के सपनों के साथ यहाँ पर खेला है, इसमें ये लोग मुनाफा बना रहे थे। तो आप लोग देख सकते हैं पहले यह संजीव चतुर्वेदी से पेपर लिया गया ए जे का 28 लाख रुपए में संजीव कुमार ने, संजीव कुमार ने फिर बेचा अभियुक्त नितिन और सुनील को, फिर सुनील ने अभ्यर्थियों को एकत्रित करके उनमें मुनाफा कमाया। तो इस तरह से व्यापार हमारा उत्तराखंड लोक लोक सेवा आयोग और यूकेएसएससी आयोग हमारे पेपरों, हमारे भर्ती परीक्षाओं के साथ कर रहे हैं। तो आप लोग देख सकते हैं। तो आने वाले समय में यदि हमारी सीबीआई जांच नहीं होती है तो बड़े संकट के बादल साथियों हमारे भर्तियों में ये देखने को मिले। चलिए कोई भी अपडेट आती है मैं तुरंत आपको सूचना दे दूंगा। फिलहाल अभी ऐसे विदा लेता हूँ आपके समूह। Thank you.